नमस्कार दोस्तों, welcome to market Kya Lagta Hai. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का ईओडी सेटअप क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर बुलिश और किस लेवल के नीचे बेरिश देखना चाहिए। और आज हम और अदर एसेट क्लास का आ, भी चार्ट देखेंगे, साथ में buzzing sector देखेंगे कि क्या कौन से सेक्टर जो है अभी बजिंग में दिख रहा है और जिस पे आपको नजर रखना चाहिए। और एक दो स्टॉक भी देखने वाले हैं जहां पे चार्ट सेटअप काफी इंटरेस्टिंग दिख रहा है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। आज NIFTY 81 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया और BANKNIFTY 150 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया। सो कंटिन्यूअस लास्ट दो तीन दिन से जो हम बोल सकते हो कि कंसेक्यूटिव एक अप ट्रेंड में है, एक <clears throat> रेंज जब ब्रेकआउट किया 21,950 का जो एक रेजिस्टेंस लेवल था उसको ब्रेक होने के बाद हमने बोला कि यहाँ की पॉसिबिलिटी है कि ये एक अपसाइड का मूव हो। हाँ, बट क्या ये ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा ये कहना बहुत मुश्किल है। और इसको थोड़ा चार्ट पे पहले हम समझते हैं कि यहाँ की आ, ये क्यों थोड़ा कहना मुश्किल है। अभी आप देखिए प्रीवियस जो टॉप है ये आपका प्रीवियस टॉप था क्लोजिंग बेसिस पे, जो कि 22,092 के करीब में आ, आप बोल सकते हो कि इसका अगर ये ऑलमोस्ट उधर के हाई के ऊपर में आज क्लोज दिया है अभी, यानी उस समय के कॉलम का अगर क्लोजिंग का अगर हम बात करें, बट वहां एक कहीं ना कहीं वहां पे एक सप्लाई जोन है, तो पॉसिबिलिटी क्या है। और ये एक 100% पोल है, अगर इसमें अगर मोर यानी यहां से मोमेंटम और अगर स्ट्रांग चाहिए तो पॉसिबिलिटी क्या है, एक हो सकता है कि एक छोटा पुल बैक हो, पुल बैक में जिसमें जिससे वीक प्लेयर जो होते हैं वो आउट होते हैं, छोटा एक भी अगर करेक्शन होता है जिसको रिट्रेसमेंट का, और उसके बाद अगर नेक्स्ट फॉलो थ्रू मिलता है तो वो आपको अफोर्डेबल ट्रेड देता है, अफोर्डेबल अपॉर्चुनिटी देता है जहां पे आप एंटर कर सकते हैं। बिकॉज यहाँ 100% पोल भी है और प्लस बुलिश ब्रॉडनिंग भी है, प्रीवियस टॉप के ऊपर में भी है, तो ऊपर में जा रहे तो फॉलो थ्रू यहाँ एक इंपॉर्टेंट जरूर हो जाता है। अब किसी दिन अगर डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट अगर दो सौ ढाई सौ अगर गिरता है तो इसका मतलब ये हेल्दी करेक्शन है, ऐसा नहीं कि डरने का। बट ओवरऑल चार्ट सेटअप क्या है, चार्ट सेटअप अभी भी बुलिश है बिकॉज जो ट्रेंड है वो बुलिश है और पैटर्न भी है वो बुलिश है, तो इसलिए सेटअप बुलिश ही है। अब BANKNIFTY के देख लेते हैं ईओडी में क्या है, तो BANKNIFTY का यस यहाँ पे भी वही है, एंकर कॉलम यानी लॉन्ग कॉलम ऑफ एक्स है। उसके बाद यहां अगर आप एंटर करते हो, लेट से आज अगर हमको एंटर करना है तो क्या मेरे लिए रिस्क रिवार्ड फेवरेबल है? नहीं, तो हम वेट करेंगे for next follow through. Follow through का मतलब next double top buy. So एक छोटा करेक्शन उसके बाद डबल टॉप बाय आता है, तो आपका रिस्क जो है वो छोटा कर देता है और जो कि अफोर्डेबल हो जाता है और उसके बाद आप जो ट्रेंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और उससे जब ये column of X turn into column of O होगा तो यहां से आप अपसाइड का काउंट भी आपका एस्टैब्लिश्ड हो जाएगा, जहां पे आप देख सकते हो कि कहां तक जा सकता है। But overall chart setup bullish है और जो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस जो मुझे दिख रहा है ये एक लेवल जो है seven forty seven thousand six hundred के नजदीक एक रेजिस्टेंस दिख रहा है। बट अगर मूविंग एवरेज यानी कंटिन्यूअस ये same up trend same continue same column में अगर आता है तो अफोर्डेबिलिटी का थोड़ा प्रॉब्लम जरूर है, but overall chart setup bullish है। BANKNIFTY अब इंट्राडे देख रहे थे कि इंट्राडे चार्ट सेटअप क्या है। इंट्राडे का चार्ट सेटअप बुलिश है, इंट्रा ईओडी का भी चार्ट सेटअप बुलिश है और कल के लिए twenty two thousand, sorry forty six thousand nine hundred के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक अपसाइड मूव आपको मिल सकता है जो कि 47,200 और 650 तक। और डाउनसाइड मूव अगर 46,400 के नीचे सस्टेन होता है तो पॉसिबिलिटी 45,973 आपको दिख सकता है। अब अगर BANKNIFTY की बात करें कि सॉरी NIFTY की बात करें तो NIFTY का chart setup overall chart setup bullish है। हाँ, लास्ट में आज जरूर थोड़ा सेल ऑफ दिखा है, बट कल के लिए जो लेवल रहेगा 22,260 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक अपसाइड मूव आपको मिल सकता है 22,400 तक का। और डाउनसाइड मूव अगर 22,040 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो एक पॉसिबिलिटी है 21,900 और उसके भी नीचे आपका पॉसिबिलिटी है। तो ये दोनों लेवल पे आप नजर रखिए NIFTY और BANKNIFTY के इंट्राडे के। अब सस्टेनेंस का मतलब क्या होता है, नए व्यूअर्स को हम बता दें कि सस्टेनेंस का मतलब उस प्राइस जो भी लेवल हमने बात किया है, जैसे NIFTY का 22,260 के ऊपर बुलिश, इसका मतलब क्या है, एटलीस्ट 5 मिनट प्राइस जो है इस लेवल के ऊपर ट्रेड होना चाहिए। अगर ट्रेड होता है तो इसका मतलब सस्टेन हो रहा है और तब आपको बुलिश अपॉर्चुनिटी दिखना चाहिए। तो ये सस्टेन है। सेम वाइस वर्सा आपको बेरिश के लिए बेरिश लेवल के नीचे एटलीस्ट 5 मिनट सस्टेन होना चाहिए, ट्रेड होना चाहिए। अब देख लेते हैं गोल्ड और सिल्वर के बात कर लेते हैं कि क्या आ, कुछ अपॉर्चुनिटी है वहां पे। सिल्वर का, सिल्वर का अभी चार्ट सेटअप यस आप बोल सकते हैं कि न्यूट्रल है, बट जो बेयरिश दिख रहा है 71,400 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक आपको डाउनसाइड मूव आपको मिल सकता है जो कि 70,700 और 70,100। हाँ, लेकिन अपसाइड भी काउंट ये ओपन है 72,400 और 70, तो दोनों साइड का काउंट ओपन है।
अभी भी आ, आ, ये इस्टेब्लिश्ड काउंट है, not activated count. तो जब तक इसके नीचे अगर नहीं जाता है यानी सेवेंटी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड, तब तक ये एक्टिवेट नहीं होगा। बुलिश के लिए 71,900 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबिलिटी 72,400 और उसके ऊपर भी जा सकता है। तो ये दोनों लेवल पे, हाँ, और जब हम वीडियो शूट कर रहे हैं तो उस समय उसके बाद भी कमोडिटी मार्केट चालू रहता है, तो पॉसिबिलिटी है आपका जो मूवमेंट जो है वो आ, आ, यानी आ, आपका आ, थोड़ा हो सकता है कि हो, बट ये लेवल्स पे आप जरूर ध्यान रखिए। और आ, जो आप आ, जो ये जो लाइन जो दिख रहा है ये डी स्मार्ट लाइन है, डी स्मार्ट का जो क्लाउड है, तो क्लाउड के ऊपर बुलिश, यानी इस क्लाउड के ऊपर अगर हम बात करें, ये जैसे क्लाउड के ऊपर गया तो बुलिश अपॉर्चुनिटी दिखा, जो कि ये लेवल ऑलमोस्ट 69,700 से लेकर और सेवेंटी वन थाउजेंड तक ये बुलिश, उसके बाद ये सॉर्ट ऑफ साइड यानी बेरिश, उसके बाद बुलिश अपॉर्चुनिटी। तो इस तरह से आप रियल टाइम मार्केट में भी डी स्मार्ट लाइन प्लॉट करके देख सकते हैं। और अब आपके दिमाग में होगा कि आ, ये डी स्मार्ट लाइन कहाँ से हम देख सकते हैं या आ, ये चार्ट कहाँ से देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपके पास Definedge DEMAT Definedge Securities का DEMAT अकाउंट है तो जस्ट आपको इंडिकेटर में जाना है और डी स्मार्ट लाइन प्लॉट करना है। और Definedge Securities में अगर DEMAT अकाउंट नहीं है तो प्लीज जाकर जरूर आज रजिस्टर कीजिए और वहां अकाउंट ओपन कीजिए। ये जो charts, point and figure, Renko chart, candles, Heikin Ashi और जितने भी इंडिकेटर है ये सब कुछ फ्रीली अवेलेबल और बहुत कुछ फीचर्स जो है जो कि फ्रीली अवेलेबल है। तो जस्ट जाके आप एक्सप्लोर कीजिए और इसमें इससे आपका इवन इक्विटी के लिए भी ये बेनिफिट हो सकता है डी स्मार्ट लाइन। तो सिल्वर का ये लेवल, अब गोल्ड की बात कर लेते हैं। Gold overall chart setup bullish है, बट अगर 62,200 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक अपसाइड मूव आपको मिले, और डाउनसाइड मूव अगर 61,450 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो आपको डाउनसाइड देखना है, अदरवाइज अभी नहीं देखना है। अब TOI की बात कर लेते हैं, Total Open Interest. जैसा ये हमने ट्वेंटी सेकेंड फरवरी का प्लॉट किया था NIFTY का, और यहां अगर हम देखें तो यस, आ, ये फर्स्ट टाइम जो इंडिकेट किया था अराउंड 10:30 के करीब में कि अब ये बुलिश साइड और कंटिन्यूअस बुलिश ही अपॉर्चुनिटी दिया। उसके बाद ये 3 बजे के करीब में, 3:10 के करीब में आपको एक दिखा है। तो वन वे रहा, वन डायरेक्शन की बुलिश ही देखना चाहिए, एटलीस्ट बेरिश आप अवॉइड करो।
और इससे आपको हेल्प हो जाता है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हो, फ्यूचर ट्रेडर हो या कोई किसी भी टाइप के ट्रेडर, तो एटलीस्ट आप रॉन्ग ट्रेड में आप बैठे नहीं रहेंगे। अगर आपने गलती से भी लेट से टेन थर्टी में आपको लगता है कि चलो गट फीलिंग कर रहा है कि पुट लेना चाहिए, तो क्या TOI हिंट कर रहा है कि पुट लेना चाहिए? नहीं। अगर यहाँ पे क्या हिंट कर रहा था कि बुलिश अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए, और इसलिए आपको अगर कॉल में अगर कोई बुलिश फॉर्मेशन बनता है, जैसे आपका ट्रिपल टॉप या multi column breakout, turtle breakout या आपका एंकर फॉलो थ्रू, तो ये सब अगर पैटर्न फॉर्मेशन हो रहा है तो आपको लेना चाहिए। पॉइंट एंड फिगर की अगर हम बात करें तो। और इसके लिए जो ब्रिक साइज हम यूज करते हैं 0.51 मिनट टाइम फ्रेम, इवन आप TOI के लिए प्लॉट कर सकते हैं। अब ओआई के हिसाब से थोड़ा देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट में क्या कुछ चेंजेज हुआ है। 22,000 जो है अभी भी पुट ओआई सबसे ज्यादा, इसका मतलब क्या है कि 22,000 ये एक बेस है, सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट है। और आ, अगर 22,000 का अगर हम देखें तो 86 मतलब क्या हुआ कि 21,000 ऑलमोस्ट 20 तक ये पॉसिबिलिटी है, ये कुछ भी आ, आ, नहीं है, नहीं 21,000 से 22,000 का ये एक बेस है। अगर इसके नीचे जाता है तभी ही आपको पॉसिबिलिटी है आ, कि डाउन साइड जाए, अदरवाइज ये सपोर्ट स्ट्रांग दिख रहा है। वैसे ही अगर हम 22,600 जो मुझे दिख रहा है ये एक आपका रेजिस्टेंस दिख रहा है। तो मेजर जो जो रेंज हो गया twenty two, twenty one thousand nine hundred और 22,000 से लेकर 22,500 एंड 600, तो ये रेंज के बीच में ही आ, लग रहा है कि Trading होना चाहिए होगा। अब अदर एसेट क्लास की बात कर लेते हैं। अदर एसेट क्लास ये क्लियर इंडिकेशन दिखा रहा है कि अंडर परफॉर्म कर रहा है gold upon Nifty 50, GS composite upon Nifty 50 and USD INR upon Nifty 50। तो जब भी अगर तीनों एसेट क्लास अगर अंडर परफॉर्म कर रहा है तो that will be a good sign for the equity market and ये हम हमेशा बोलते आ रहे हैं और ये क्लियर विजिबल भी है। तो यस, अगर ये जब भी अगर डी स्मार्ट लाइन के नीचे है, इसका मतलब क्या है, इक्विटी के साइड आपको ध्यान रखिए। और इक्विटी में कौन सा स्टॉक, तो आपको सबसे पहले सेक्टर analysis करना होगा कि कौन सा सेक्टर आउट परफॉर्म कर रहा है या अंडर परफॉर्म कर रहा है। तो अगर इक्विटी आउट परफॉर्म कर रहा है तो हम सेक्टर का आउट परफॉर्म देखेंगे कि उस NIFTY के अगेंस्ट कौन सा सेक्टर आउट परफॉर्म कर रहा है। उसके बाद उस सेक्टर में उस सेक्टर के अगेंस्ट स्टॉक कौन सा आउट परफॉर्म कर रहा है, उस स्टॉक में प्राइस पैटर्न अगर फेवरेबल है, price pattern risk reward affordable है, तो ही हम एंट्री करेंगे। तो ये एक पूरा मेथड हो गया जिसके थ्रू आप एंटर कर सकते हो।
तो अब देख लेते हैं buzzing sector में कौन सा सेक्टर जहां पे आ, दिख रहा है। तो उसके लिए RZONE में आके आप ब्रेथ में जाकर और रन करेंगे ब्रेथ स्कैनर, तो इस तरह से आपका एक स्कैन होके आएगा रिजल्ट और यहाँ शो है चार्ट करना है। अब एक एक करके अगर हम देखें एक बार तो मुझे जो समझ आ रहा है कि ऑलमोस्ट जो रेंज है 75-85 के करीब में है, यानी आ, हर एक सेक्टर में। तो इसका मतलब क्या है कि जो आ, एक शार्प रिकवरी आया है मार्केट में, जो इससे समझ में आ रहा है। तो हमको दिख रहा है कि कहाँ पे एक, एक Definedge फूड जो दिख रहा है यहाँ एक buzzing sector में दिख रहा है, यस हार्डवेयर भी है। और उसके बाद अगर हम देखें तो पावर हम ये आ, या सोलर में है, इवन twenty eight percent anchor column भी है सोलर में, तो आपको सोलर पे नजर रखना चाहिए। और उसके बाद आपका टी कॉफी because छोटा इसमें है तो आपको इस पे नहीं जाना चाहिए। यस एनर्जी इंडेक्स है और उसके बाद हेल्थ केयर इंडेक्स मुझे आ, काफी अट्रैक्टिव दिख रहा है। तो हेल्थ केयर इंडेक्स अगर ये दिख रहा है इंडेक्स, तो यानी फार्मा और हेल्थ केयर अगर हम दोनों की बात करें, यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी मुझे दिख रहा है। तो हम आ, क्या करेंगे, RZONE में जाएंगे यहाँ पे और आ, उसके बाद आपको मैट्रिक्स में और multi time frame ultimate matrix health care index हमने रन किया आ, और स्कैन किया। तो ये हमको स्कैन करके बताएगा कि हेल्थ केयर में जो 20 स्टॉक है इस ग्रुप के, कि कौन सा स्टॉक जो कि एवरी स्टॉक के अगेंस्ट आउट परफॉर्म कर रहा है on every time frame, because यहां पे टाइम फ्रेम का मतलब बॉक्स वैल्यू है, तो 0.25% ये इंडिकेट कर रहा है कि short term, 1% medium term and 3% long term. अब ये तीनों का स्कोर टोटल कर देते हैं तो ये टोटल स्कोर हो जाता है। और जी अब यहां से हम क्या किए, कंप्लीट हो गया। तो जाइडस लाइफ, ग्रैनुअल्स, इप्का लैब, बायोकॉन, ये सब जो है आउट परफॉर्म कर रहा है। अब जाइडस लाइफ में क्या अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे? नहीं है, भले ही आउट परफॉर्म कर रहे हैं तो मेरे लिए अपॉर्चुनिटी नहीं है। अब इसमें अपॉर्चुनिटी कब होगी? जब column of X turn into column of और double top buy, next double top buy, यानी फॉलो थ्रू। ग्रैनुअल्स में अफोर्डेबल नहीं है तो हम छोड़ देंगे। यहाँ पे अफोर्डेबल यानी 1250 और आपका डबल बॉटम सेल 1150 यानी ऑलमोस्ट 100 रुपीज का के करीब में है। बायोकॉन में वेट करेंगे, डॉक्टर रेड्डी अफोर्डेबल है यहाँ, और जो कि आपका 6242 आपका दिख रहा है कि ये as a pattern failure level. Alkem ये एक bullish ABC pattern failure level below 5228। Cipla हमने डिस्कस भी किया था कि ये एक बुलिश अपॉर्चुनिटी है। अपोलो हॉस्पिटल अगर नेक्स्ट डबल टॉप बाई आता है तो डबल टॉप बाई का लेवल जो है 6761। तो ये आप हेल्थ केयर जो स्टॉक है इस पे आप नजर रखिए, पॉसिबिलिटी है कि उधर आपको एक अच्छा खासा मूव आपको मिल जाए। इवे मैक्स हेल्थ भी आ, मुझे आ, स्टॉक वाइज यानी technically on every time frame एक अच्छा दिख रहा है, बिकॉज ट्रिपल टॉप भी फॉर्मेशन काफी छह सौ सात, छह सौ बीस के करीब में हुआ था और वहां से कंटिन्यू चल रहा है। तो कोई भी जो छोटे बॉक्स वैल्यू पे अगर रिट्रेसमेंट होता है तो इस पे आप नजर रख सकते हो। और एक जो सोलर हम देख लेते हैं कि सोलर में कुछ है कि नहीं है, Definedge सोलर करके है, तो सो यहाँ से हम शॉर्टलिस्ट किया। और आइनॉक्स विंड जो है यहाँ एक दिख रहा है, आ, उसके बाद के ये केपीआई ग्रीन, इस पे आपको नजर रखना चाहिए अफोर्डेबल के हिसाब से। आ, बोरो रिन्यू इंजन, इंजन, रिन्यूअल एनर्जी, उसके बाद अदानी ग्रीन पे है, आइनॉक्स ग्रीन, ये एक बुलिश एबीसी अगर ब्रेकआउट होता है तो इस पे आप नजर रखें। Inox green, S W solar, yes bullish breakout अभी तक नहीं हुआ है, सॉर्ट ऑफ कंसोलिडेशन अभी चल रहा है। आ, वेब सोलर यहाँ पे भी कंसोलिडेशन, तो बट सेक्टर जो है वो बजिंग में है। स्टॉक जो है अगर कोई भी बुलिश ब्रेकआउट है तो इस पे आपको नजर है, बट हेल्थ केयर मुझे जो दिख रहा है ये एक अच्छा दिख रहा है, इस पे आप जरूर नजर रखें। सो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो अगर पसंद आया तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much.